Hello everyone, myself Madhulika Ruhela. स्वागत है आपका मेरे चैनल madhulika ruhela पर, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी kinemaster की सीरीज़? आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक नई वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह आप एक वीडियो में और वीडियोस मर्ज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो please subscribe to my channel और उसके बाद ओपन कर लीजिए kinemaster अपने मोबाइल पर। और जब आप ओपन करेंगे तो आपको यही स्क्रीन शो होने लगेगा जो मेरे मोबाइल में हो रहा है। अब मैं यहाँ से ले रही हूँ एक प्रोजेक्ट। प्रेस करिए सेंटर बटन को जो आपको रेड कलर का शो हो रहा है। जैसे ही आप इसे प्रेस करेंगे आपको ये मेरी जो प्रोजेक्ट में वीडियो है वो शो होने लगेगी जिस पर हमने पहले काम किया था जब मैंने आपको टेक्स्ट एनिमेशन समझाया था। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर सीखना है कि कहाँ हम नेक्स्ट वीडियो ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सपोज़ आपने कोई थैंक यू वीडियो क्रिएट करा है और आप चाहते हो कि आपकी जो ओरिजिनल वीडियो है उसके बाद वो वीडियो आपकी ऐड हो जाए, तब आपको क्या करना पड़ेगा, जो आपका प्ले हेड होता है आपको इसे अपनी वीडियो के एंड में ले जाना पड़ेगा। जब आपका प्ले हेड एंड में पहुंच जाए तब आपको ये सर्किल में ऊपर मीडिया बटन दिखाई दे रहा है, आपको उसको टैप करना है। फ्रेंड्स, देन आपको सेलेक्ट करना है वो फोल्डर जिसमें भी आपकी वीडियो स्टोर है। आप स्क्रॉल करके आराम से देख सकते हैं कि कहाँ आपकी वीडियो स्टोर है। आप ओपन कर लीजिए उस फोल्डर को। देन आप जैसे ही टैप करेंगे उस वीडियो पर आपकी जो वीडियो है वो अटैच हो जाएगी आपकी वीडियो लेयर के साथ। आप देख सकते हैं यहाँ पर वो वीडियो लेयर अटैच हो चुकी है। सो फ्रेंड्स, अब हम चेक करेंगे कि हमारी वीडियो अटैच हो गई है या नहीं। फ्रेंड्स, सपोज़ आपको स्टार्टिंग में इंट्रो पार्ट लगाना है, तब आप क्या करोगे, अपने प्ले हेड को बिल्कुल स्टार्टिंग पर लेकर जाओगे, देन मीडिया बटन पे क्लिक करोगे और जहाँ पर भी आपका इंट्रो पार्ट सेव है उस फोल्डर को सेलेक्ट कर लोगे, वहाँ से टैप करोगे उस वीडियो पर जिसमें भी आपका इंट्रो सेव है। जैसे ही आप उसे टच करोगे वो पार्ट आपकी वीडियो के स्टार्टिंग में ऐड हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर ये पूरा का पूरा पार्ट यहाँ पर ऐड हो चुका है। अगर आपको इसे ट्रिम करना है तो ट्रिम करने के लिए मैंने वीडियो क्रिएट कर रखी है, आप kinemaster सीरीज़ में से वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो और मैं आई बटन में भी उसका लिंक दे दूँगी। अब आप क्या करिए, आपको इसमें साउंड लगाना है, म्यूज़िक लगाना है, आप वो सब कुछ कर सकते हो। ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये वीडियो शो हो रही है। ये मैंने प्ले करके दिखाया है आपको किस तरह ये वीडियो शो होगी आपकी। तो आप इंट्रो वीडियो इस तरह लगा सकते हैं, ट्रिम करना है, छोटा करना है तो वो आप सीख सकते हो मेरी दूसरी वीडियो में।
फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो कि मिड पार्ट में किसी भी बीच के पोर्शन में आपकी वीडियो के आप कुछ लगाना चाहते हो, वीडियो आपने कुछ इंट्रोडक्शन दे रखा है इस वीडियो से रिलेटेड, तब आप क्या कर सकते हो, स्प्लिट कर सकते हो अपनी वीडियो। ये जैसे आप देख रहे हो दो पार्ट में स्प्लिटेड है ये वाली जो वीडियो है। आपको ये जो प्लस साइन दिख रहा है वहाँ पर लेके जाना पड़ेगा अपने प्ले हेड को। टैप करना है आपको मीडिया बटन पर, देन आपको फोल्डर्स शो होने लगेंगे। सेलेक्ट करना है वो फोल्डर जहाँ पर भी आपकी वीडियो स्टोर है। टैप करना है उस वीडियो पर। जैसे ही आप टैप करेंगे देखिए ये आपको थर्ड वीडियो यहाँ पर ऐड होती हुई दिखाई दे जाएगी। बस फ्रेंड्स, आपको ये याद रखना है कि जहाँ पर भी प्लस का साइन होगा आपकी वीडियो वहीं ऐड होगी। जहाँ पर भी आपका प्ले हेड जिस भी प्लस साइन के पास होगा वहीं पर आपकी वीडियो ऐड होगी। ये प्ले हो रही है, देखिए स्मूथली, बिल्कुल पता भी नहीं चलता है कि आपकी वीडियो यहाँ पर जोड़ी गई है। तो इस तरह आप मिड में, स्टार्टिंग में और एंड में कोई भी वीडियो, कोई भी पार्ट जो आपकी वीडियो से रिलेटेड है वो ऐड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमें बस ये याद रखना है कि अगर हमें स्टार्टिंग में वीडियो ऐड करनी है तो प्ले हेड स्टार्टिंग में होना चाहिए, एंड में वीडियो ऐड करनी है तो प्ले हेड एंड में होना चाहिए, और अगर मिड पार्ट में वीडियो एडिट करनी है तो हमारा प्लस साइन पर प्ले हेड होना चाहिए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलती हूँ आपसे फिर किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो please subscribe to my channel, like and share my video with your friends, comment on my videos. और जब तक मेरी न्यू वीडियो नहीं आती तब तक के लिए take care, bye bye, stay safe at your home.